अब पिछली वीडियो में हमने क्या किया था, हमने मीन किया, मीन मीडियन मॉड देखा था, एक साथ देखा था। किसका देखा था? अनग्रुप डेटा का। अब हम चलते हैं Grouped Data पे। Grouped Data हमें ये दिया हुआ है, हमें एक एक्स की वैल्यूज दी हुई है 1 2 3 4 5 और एक फ्रीक्वेंसी दी हुई है three eight, three eight five three one. अब for Grouped Data, for Grouped Data हमारे पास एक फॉर्मूला आता है मीन निकालने का। वो फॉर्मूला होता है X bar is equal to summation of F X upon summation of F. Summation of F X क्या है? समीशन ऑफ एफ एक्स ये है कि मैं इन दोनों को, फ्रीक्वेंसी को और एक्स को मल्टीप्लाई करवाऊं और उनका जो नंबर्स आए हैं उन सबको ऐड करवा लूं। ये होता है समीशन। समीशन ऑफ एफ क्या होगा कि इस पोर्शन को मैं सम करके निकाल लूं कि ये कितना है और दोनों को डिवाइड कर दूं तो मेरे पास, अ, मीन की वैल्यू आ जाएगी। किस तरीके से, आ जाओ ज़रा देख लेते हैं। सबसे पहले हमें इसको करना है क्या, मल्टीप्लाई करना है। तो मल्टीप्लाई करने के लिए हम क्या करेंगे, हम ये करेंगे कि थ्री वन सा क्या होता है हमारा थ्री, मल्टीप्लाई करना है, थ्री वन सा थ्री, टू एट ज़ा सिक्सटीन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व एंड वन, फाइव वन ज़ा फाइव। तो ये हमारी कुछ वैल्यूज़ आ गई। अब मैं अगर इसकी समीशंस की बात करूं, इसको अगर मैं सम करूं तो इनका जो टोटल सम आएगा वो बराबर होगा, लाइक ये मैं डायरेक्ट कर लेता हूं क्योंकि मैं डायरेक्ट लिख ले रहा हूँ, आप कैलकुलेटर या, अ, जो हम मेथड पीछे यूज़ करते हैं वहाँ सम करने के, आप वो भी कर सकते हैं। तो समीशन ऑफ एफ एक्स की जो वैल्यू आई है वो आई है आपकी 49, ओके। और समीशन ऑफ एफ, एफ की क्या वैल्यू आई है, समीशन ऑफ एफ की हमारी वैल्यू आएगी, इन सबको जब हम ऐड करेंगे तो देख लेते हैं, ये हो जाएगा six seven, seven plus five twelve, twelve plus eight twenty, तो ये आ रहा है हमारा 20। अब हमें क्या करना है, हम इन दोनों वैल्यूज़ को हमें क्या करना है, डिवाइड करवाना है। तो हमारे पास किसकी वैल्यू आ जाएगी, हमारे पास मीन की वैल्यू आ जाएगी। किस तरीके से, आ जाओ ये भी बता देता हूँ। तो मीन के लिए X bar is equals to आप क्या है 49 डिवाइडेड बाय 20, बस इतना सा काम करना है। इसको डिवाइड कर लूँगा तो वैल्यू आ जाएगी मेरे पास किसकी, मीन की। तो इसको डिवाइड करने पे क्या वैल्यू आएगी हमारी, आ, हाँ ये हमारा वो था, एक ओवरव्यू कर देता हूँ। ये हमारा वो था सवाल था, इसको हमने ये किया समीशन एफ ऑफ एक्स की वैल्यू हमने इस तरीके से निकाली, समीशन हमने यहाँ की है और ये बाकी चीज़ें थी। अब इतनी देर में डिवाइड किया नहीं किया, चलो मैं बता देता हूँ। जब 49 डिवाइड बाय 20 होता है तो उसका आंसर आता है टू पॉइंट four two point four इसका जो है वो आंसर आ रहा होगा आपके पास, ठीक है? तो ये जो वैल्यू आई है, ये बेसिकली मीन I है। अच्छा ये था हमारा डायरेक्ट मेथड मीन का, ये था हमारा डायरेक्ट मेथड तो मीन का ये है हमारे पास डायरेक्ट मेथड ओके अब इसका एक इनडायरेक्ट मेथड भी है, वो भी हम देखते हैं, उसका भी एक फॉर्मूला है, उसको भी हम डील करेंगे कि किस तरीके से वो क्या होता है। चलो, चलते हैं।